आदर निये कॉंग्रेस अध्यक्षा सोणिया गांधी जी आदर निये राउल गांधी जी आदर निये प्रियग्गा गांधी जी सभिया उबस्तित कॉंग्रेस के नेतागण, कॉंग्रेस कारे समिती के सदस्यगण, सभिया दूर दराई से आए, हर प्रदेश से हर जिले से आए, कॉंग्रेस परिवार के सदस्यगण, और खास करके मध्य प्रदेश से आए होए हमारे साथीगण बहुत तफ़े बहुत तफ़े मुझे अपने जीवन में मौका दिला कि इसी बेदान में कॉंग्रिस की रैली में भाग लेने का पर आज आज की रैली कॉंग्रिस की रैली जो एक संदेश नेगी देश को आपका जोश आपका उत्सा देखे मेरा खून डाई सो ग्राम बढ़ा है कॉंग्रिस आजादी से लेकर समय पर कॉंग्रिस ने देश को संदेश दिया है और आज की रैली देश को फिर से एक निया संदेश देगी देश की तस्वीर आप सब के सामने है हमारा नाजवान भटकता हुआ नाजवान जिसके सामने अंदेरा है हमारा पिटा हुआ किसान हमारा गरीब मजदूर हमारा दुखी वेपारी इसका चेहरा आपके सामने है आज सबसे बड़ी चुलोती हमारे नाजवानों की बविश्ची है आज का नाजवान में एक तरफ है आज का नाजवान कोई कमिशन नहीं चाहता कोई ठेका नहीं चाहता वे वेबसाई का मौका या अपने हाथों को काम चाहता है ये ठितराबसद के सामने है और पिछले सालों में अपने देश में बित्ते उध्योग लगे नहीं उससे ज्यादा उध्योग बंद हो गए ये तस्वीर आप सब के सामने है देश के नौजवानों के सामने है हमारा किसान जिसका चन करदे में होता है जिसकी मृत्यू करदे में होती है आज अपना दुखी किसान बटक रहा है नियाए नियाए क्या मांगता है किसान केवल निया मांता है सायमूल निया मांता है और नई करांती लाने की जगे हमारे किरेशी छेत्र में एक नई करांती आए आज भारतिये-जंता.पार्टी कि सरकार मोदी जी किसकी बात करते है नाउजवानों की बात किसानों की बात नहीं करते मजबूरों की बात नहीं करते आपने मोदी जी-ी को यह बात करते हूए क्या बात करेंगे राश्णबाद की के बात करेंगे मोदी जी आप किसको पार्थ पढाने आए राष्ण बाद का आप किसको पार्थ के पढा रहे हो कि आप कॉंग्रेस को पढा रहे हो राष्ण बाद का मैं तो पूछना चाहता हूं भारतियेonter जंता पार्टी से आप गेन कर बता देजिये कि बारतिय जंता पार्टी में किते स्वतंतर संग्राम सेनानी रहे ये नाम बताएं कि राष्ट्रबाद का पार्थ कॉंग्र march को पढ़ाने आए ये राष्ट्रबाद का पार्थ ध्यान मोड़नेaroo राजनीती ये धियान मोरने की राजनीती से हमें देश को साफदान करना है बेरोजगारी से धियान मोरेंगे किसानों की समस्या से धियान मोरेंगे व्यापारियों की समस्या से धियान मोरेंगे ये धियान मोरने की कलाकारी की राजनीती का संदेश हमें पूरे देश में पहच मातों बहुत संदेश बेज़े आज मौकरा आया है एक नएा इतियास बनाने के लिए और मुझे पूरा स्वासे कि आज के बाद देश में एक नए संदेश जाएगा और देश के भबिश्र के Woah कॉंग्रेश एक राहूल गानी प्रियंका गानी कांग्रेस पार्टी दोस्तों हमारे सभी नेता आ चुके हैं मैं दो मिनट में अपनी बात रखूँगा आज ऐसा लगता है कि बंदर के हाथ में उस तरह आ चुका है ये केवल जलाना जानते हैं ये केवल काटना और बाटना जानते हैं नोट बंदी किये 125 लोग लाइन में खड़े हैं मर गए ये जियस्टी लाए ब्यापारी आत्माते करने लगए ये 375 लाए कस्मीर में ताला लग गया आज इनों ने केवल ला पूरा सेवल सिच्टर नार्थी चलने लगा अब ये NCR पूरे देश में लागू करना चाहते हैं ये देश में आग लगाना चाहते हैं अरे हम कांगरेस के लोग हैं हम लोग जान देना जानते हैं देश के एकतार खंटा के लिए मात्मा गानी ने अपने जान दी इंदराजी और राजी जी ने देश के एकतार खंटा के लिए बल्दान दिया है आज इसरेली के माध्डम से पूरे देश को ये संदेश देना है कि कांग्रेस ही एक मात्र विकल्प है और उसके नेता रहूल गांदी है हम सब मैं आप से कहना चाहता हूँ कि ये किसान विरोधी है ये ब्यापाड विरोधी है इन्होंने राजियों को सताना बंद शुरू कर दिया है GST का पैसा देना बंद कर दिया है 36 गर में किसानों को हम समर का मुले 25 सो रूपया देना चाहते है उसमें रोख उन्होंने लगाया है मैं इस मंच के माद्धम से कहना चाहता हूँ 36 गर अकेला राज जहाँ किसानों को 25 सो रूपया मिला और ये भी मैं कहना चाहता हूँ कि आज 36 गर में कोई किसाना अथ पहत्या नहीं किया पिछले साल और ये भी नरेंद मोदी जी रोखना चाहते है किसानों को पैसा देना लेकिन राहुल गांदी जी जी ने कहा था निया होगा और इस मंच के माद्ध हम से कहना चाहता हूँ कि 36 गर के किसानों के साथ नया होगा और पच्छी सो रूपिया उसके जेब में जाएगा मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ अगर निसुर्जेवाज जी को जिन्होंने मुझे मौका दिया परम्षदे शोनिया जी हमारे नेता राउल गांधी जी डॉक्टर मन्बोंचेंग जी प्रिंगा जी तमाँ उपस्ति नेतागान भाई और भहिन और नौजवान चाहतियों यह रेली नहीं देला है जितने लोग आप खड़े हैं यहां पर बैटेवे हैं चार गुणे लोग बार खड़े हैं रेली का नाम है बार बचाओ रेली 40 साल पहले इसी मदार में इसी नाम रेली हुई थी हम लोग आया थे उस वक्त में यहां पर हम एनेश्वे में थे जला कौमिर अद्धिक्स थे यही महोल जलिला देखने को मिल रहा था जो आजमिया देख रहा हूं आप सोच सकते हैं भारत Пशाओ कर नाम को रखा गया यह मेशेज देता है देख की जिसमंच जा रहा है लोग तंसरी की हत्या हरी है पुरा देख चिन्थी थे भाय का माहुल है, गुंडा किर्दी का माहुल है, हिंता का माहुल है, विस्टाष का माहुल है, अज्यर डॉक्टर मन मौंजी तीमें भे जो कहा था, शामारी क्ताना बनान नष्ट हो गया है, इसलिए जीडिपी गिर रही है, आप सोच सकते हो, एक तरफ चुनावारना अलग बात है तो राउल गांदी ने जो केम्पेंड किया था मुद्धा हदरी से केम्पेंड किया था किशनों के मुद्धे थे नौचवानों की रोजगरे के मुद्धे थे नोकरे लग देरी नोकरे जा रही है मुद्धूर बर्बाद हो रहा है काम तेंदे ठब हो रहे हैं राफल का मुद्धा था एक चुछपीस प्लेन की मांग थी देश को च्छतित में कुल आए गया पांटों का हवज़ार एक हज़ासोना सोना सो कोड़ में क्यों खेटा जा रहा है आर्यों मुद्धे जीवी थे देश के अंदर चुनाम में हार जीत कहते हुई है सबको मालूम है जिस पकार से राश्वाद की बात की गई क्या हम लोग यह बैट वे राश्वादी नहीं है सर्टिफिकर लेना पड़ेगा पीजे पीछे हम लोगों को सोच लीजे आप लोग राश्वाद की बात की गई च्छैनों के पीछे झिपके राश्वीará इंद्रा गादी ने तो पाकिस्तान के दो तुक्रे कर दी dynamics 3.8 को पाकिस्टान के जर्नल को करनल गो मेंजर को चेह थियाव सर्फक्रणित कर द Federationають कि अब है पर कभी उसके नाम भी राधिती निह की गई मोदी जी चैनी को पीछे चिपके राजी दिखना चाहते हैं राजबात की बात करते हैं आप सोच सकते हो देश की तिसा में जा रहा है यह सब करें जिंदक विशे होना चाहिए आज बीजे भी राज नहीं कर रही है इस देश में इस देश में आरे से राज कर रहा है आरे से क सब्सक्राइब मेरे। यह लोग दो को बचाने की बात करें आज के माहुल में एक बात करके मैं अपनी बात करता हूं कविरी घौरिक पंडे की कविता पो शठीक है राजा बोला रात है रानी बोली रात है मंत्री बोला रात है संत्री बोला रात है ये सुबे सुरे की बात है धन्यवाद जैहिं धन्यवाद